नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मंडी ऑनलाइन चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं विभिन्न राज्यों में धान की विभिन्न किस्मों की कीमतों के बारे में। चलिए शुरू करते हैं। पहले हम बात कर लेते हैं हरियाणा के हरियाणा की कीमतों के बारे में। ग्यारह इक्कीस की जो कीमतें हैं उसकी बात करते हैं। पानीपत में सोलह सौ दो रुपये से छियालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल, जींद में सोलह सत्तर रुपये से चौंतीस सौ एक रुपये प्रति क्विंटल, रोहतक में बारह सौ एक से चौंतीस सौ इक्कीस रुपये प्रति क्विंटल, बरवाड़ा हिसार में बारह सौ अट्ठासी रुपये से सताईस सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल, सफ़ीदों में सोलह सौ रुपये से अट्ठाईस सौ तीस रुपये प्रति क्विंटल, समालखा में इक्कीस सौ पैंतालीस रुपये से छत्तीस सौ पाँच रुपये प्रति क्विंटल, सोनीपत में सत्रह सौ इक्यावन से सताईस सौ इक्यासी रुपये प्रति क्विंटल, पिल्लूखेड़ा में सत्रह सौ रुपये से पैंतीस सौ बावन रुपये प्रति क्विंटल, नरवाना में उन्नीस सौ इक्कीस रुपये से छब्बीस सौ सत्तर रुपये प्रति क्विंटल, उचाना में सत्रह सौ पचास से अट्ठाईस सौ पाँच रुपये प्रति क्विंटल, महम में सत्रह सौ रुपये से छब्बीस सौ इकसठ रुपये प्रति क्विंटल की कीमत रही है। असंध में इक्कीस सौ पच्चीस रुपये से चौवालीस सौ सत्तर रुपये प्रति क्विंटल, हांसी में सत्रह सौ रुपये से पच्चीस सौ इक्यानवे रुपये प्रति क्विंटल, तरावड़ी में उन्नीस सौ दस रुपये से छब्बीस सौ इक्यावन रुपये प्रति क्विंटल। बात करें चीका की, उन्नीस सौ रुपये से अट्ठाईस सौ पैंसठ रुपये प्रति क्विंटल। बात है इस्माइलाबाद की, तेईस सौ इक्यासी रुपये से अट्ठाईस सौ इकहत्तर रुपये प्रति क्विंटल। पुंडरी में जो रेट है सत्रह सौ पचास से पैंतालीस सौ अट्ठानवे रुपये प्रति क्विंटल। बात करें पेहवा की, इक्कीस सौ रुपये से पैंतालीस सौ इक्यानवे रुपये प्रति क्विंटल। गोहाना सत्रह सौ रुपये से चौबीस सौ इक्यासी रुपये प्रति क्विंटल। अब बात करते हैं गन्नौर की कीमतों की, पच्चीस सौ एक रुपये से सताईस सौ इक्कीस रुपये प्रति क्विंटल गन्नौर में कीमत है। बात करें घरौंडा की, घरौंडा में तेईस सौ पैंसठ रुपये से सताईस सौ इकहत्तर रुपये प्रति क्विंटल की कीमत आज रही है। ये कीमतें बासमती ग्यारह इक्कीस की चल रही हैं, ध्यान रखिएगा इस बात को। बात करते हैं रेवाड़ी की, दो हज़ार ग्यारह रुपये से सताईस सौ तेईस रुपये प्रति क्विंटल की कीमतें आज चल रही हैं। निसिंग की चौबीस सौ दस रुपये से छियालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल की कीमत आज चल रही है। थानेसर में तेईस सौ रुपये से छियालीस सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल की कीमत आज है। अम्बाड़ा में चौबीस सौ पच्चीस रुपये से अट्ठाईस सौ छिहत्तर रुपये प्रति क्विंटल की कीमत जारी है। डांड में बाईस सौ अस्सी रुपये से सताईस सौ इक्कीस रुपये की कीमत आज है। निगदू मंडी में तेईस सौ पचास रुपये से छब्बीस सौ चार रुपये प्रति क्विंटल की कीमत आज है। बात करें पाई मंडी की, पच्चीस सौ पैंसठ रुपये से सताईस सौ रुपये प्रति क्विंटल की कीमत आज है। बात करें लाडवा मंडी की, इक्कीस सौ रुपये से चौबीस सौ बीस रुपये प्रति क्विंटल की कीमत आज है। बात करें शाहबाद मंडी की, यहाँ पर बाईस सौ रुपये से पच्चीस सौ निन्यानवे रुपये प्रति क्विंटल की कीमत आज चल रही है।
दोस्तों, अब हम बात करेंगे 1509 की कीमतों के बारे में। हरियाणा में 1509 की जो कीमत है वो क्या चल रही है, उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दिन प्रतिदिन की मंडी की जानकारियाँ आपको मिलती रहेगी। अब हम आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं बहुत सारे राज्यों में जो धान की कीमतें चल रही है उनके बारे में, अलग अलग किस्मों के बारे में। तो चलिए अब देखते हैं 1509 की कीमतें। अब हम बात करने जा रहे हैं हरियाणा में बासमती 1509 की कीमतों के बारे में। चलिए शुरू करते हैं गन्नौर से। गन्नौर मंडी में 1801 रुपये से 2001 रुपये प्रति क्विंटल की कीमत है। बात करें तरावड़ी की, 1880 रुपये से 2100 रुपये प्रति क्विंटल की कीमत है। थानेसर की बात करें, 1805 रुपये से बाईस सौ निन्यानवे रुपये प्रति क्विंटल चल रही है। बात करें डांड की, 1710 रुपये से 1890 रुपये प्रति क्विंटल की कीमत चल रही है। सॉरी, 1710 रुपये से छियालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल की कीमत चल रही है, माफ़ कीजिएगा। लाडवा में सोलह सौ रुपये से अट्ठाईस सौ पचास रुपये की कीमत जारी है। बात करें पानीपत की, सोलह सौ तेरह रुपये से चौबीस सौ पचास रुपये की कीमत चल रही है। बात करें सोनीपत की, पंद्रह सौ इक्कीस रुपये से सताईस सौ इक्यावन रुपये प्रति क्विंटल की कीमत जारी है। बात करें निगदू मंडी की, उन्नीस सौ नब्बे रुपये से दो हज़ार बावन रुपये प्रति क्विंटल की कीमत है। एलनाबाद में दो हज़ार से बाईस सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल, पुंडरी में दो हज़ार पचास से बाईस सौ, सिरसा में दो हज़ार अस्सी से बाईस सौ तिरपन रुपये प्रति क्विंटल की कीमत आज चल रही है। चलिए बा, बात करते हैं बाकी मंडियों के बारे में। हरियाणा के पेहवा में सत्रह सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल से सताईस सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल की कीमत चल रही है। बरवाड़ा की बात करें, तेरह सौ नौ रुपये से दो हज़ार रुपये प्रति क्विंटल की कीमत है। बात करें समालखा की, अठारह सौ नब्बे रुपये से अट्ठाईस सौ सोलह रुपये प्रति क्विंटल की कीमत आज चल रही है। हांसी की बात करें, सोलह सौ पचास रुपये से दो हज़ार रुपये प्रति क्विंटल की कीमत आज मंडी में है। बात करें जींद की, अट्ठारह सौ इकहत्तर रुपये से चौंतीस सौ रुपये प्रति क्विंटल की कीमत आज है। बात करें महम की, अट्ठारह सौ ग्यारह रुपये से उन्नीस सौ इकहत्तर रुपये प्रति क्विंटल की कीमत आज चल रही है। बात करें अम्बाला की, अट्ठारह सौ नब्बे रुपये से उन्नीस सौ अस्सी रुपये प्रति क्विंटल की कीमत आज चल रही है। अब बात करेंगे इस्माइलाबाद की, अट्ठारह सौ इक्यानवे रुपये से इक्कीस सौ तीस रुपये प्रति क्विंटल की कीमत आज है। बात करें शाहबाद की, दो हज़ार छः रुपये से इक्कीस सौ इक्कीस रुपये प्रति क्विंटल की कीमत आज चल रही है। अब बात करेंगे गोहाना की, सत्रह सौ इकतीस रुपये से उन्नीस सौ इक्यावन रुपये प्रति क्विंटल की कीमत गोहाना में चल रही है। दोस्तों, ये कीमत बासमती 1509 की हरियाणा की जानकारी दी जा रही है। बीच में कंफ्यूज मत होइएगा, भूलिएगा मत। एक एक बात बिल्कुल सटीक तरीके से, एक एक चीज़ की कीमत, हर मंडी की जानकारी मैं आपको बहुत अच्छे से देने वाला हूँ।
चलिए बात कर लेते हैं बाकी मंडियों की। नरवा, हरियाणा के नरवाना में 1509 की जो कीमतें हैं अट्ठारह सौ नब्बे रुपये से उन्नीस सौ ग्यारह रुपये प्रति क्विंटल आज चल रही है। बात करें रेवाड़ी की, दो हज़ार ग्यारह रुपये से सताईस सौ रुपये प्रति क्विंटल की कीमत आज है। असंध की बात करें, उन्नीस सौ रुपये से सताईस सौ तीस रुपये प्रति क्विंटल की कीमत आज चल रही है। बात करें चीका की, उन्नीस सौ पचास रुपये रुपये प्रति क्विंटल आज कीमत चल रही है। बात करें उचाना की, सत्रह सौ इकसठ रुपये से अट्ठारह सौ इक्यावन रुपये प्रति क्विंटल की कीमत आज मंडी में चल रही है। अब बात करेंगे सफ़ीदों की, इक्कीस सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल की कीमत आज यहाँ चल रही है सफ़ीदों में। अब बात करेंगे पिल्लू खेड़ा की, उन्नीस सौ इक्यावन रुपये प्रति क्विंटल की कीमत आज मंडी में पिल्लू खेड़ा में चल रही है पंद्रह सौ नौ की। ठीक है, चलिए दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं पंजाब में बासमती ग्यारह इक्कीस की कीमतों के बारे में। सभी मंडियों की पंजाब की बात करेंगे। शुरू करते हैं मुक्तसर से। अट्ठारह सौ नब्बे रुपये से अट्ठाईस सौ इक्यावन रुपये प्रति क्विंटल की कीमत यहाँ है। अमृतसर की बात करें, चौबीस सौ पैंतालीस रुपये से तीन हज़ार पैंतालीस रुपये प्रति क्विंटल। बात करें फजिलका की, बाईस सौ इक्यावन रुपये से पच्चीस सौ रुपये प्रति क्विंटल। बात करें तरन तारण की, छब्बीस सौ पच्चीस रुपये से तीन हज़ार तीन हज़ार छिहत्तर रुपये प्रति क्विंटल। बात करें फरीदकोट की, उन्नीस सौ पचास रुपये से छब्बीस सौ अस्सी रुपये प्रति क्विंटल की कीमत है। बात करें संगरूर की, इक्कीस सौ सत्तर रुपये से इकतीस सौ इकतीस सौ सत्तर रुपये प्रति क्विंटल की कीमत यहाँ चल रही है। अब बात कर रहे हैं गिद्दड़बाहा की। गिद्दड़बाहा मंडी में ग्यारह इक्कीस की जो कीमत है उन्नीस सौ रुपये से अट्ठाईस सौ रुपये प्रति क्विंटल चल रही है। अब बात करते हैं बुढ़लाडा की। यहाँ पर ग्यारह इक्कीस की कीमत अठारह सौ नब्बे रुपये से अट्ठाईस सौ रुपये प्रति क्विंटल की चल रही है। फिरोजपुर सिटी की बात करें, अठारह सौ नब्बे रुपये से अट्ठाईस सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल चल रही है। बात करें कपूरथला की, अठारह सौ साठ रुपये से अट्ठाईस सौ चालीस रुपये प्रति क्विंटल चल रही है। बात करें नवन शहर मार्केट की, उनतीस सौ निन्यानवे रुपये से तीन हज़ार पचपन रुपये प्रति क्विंटल की कीमत यहाँ चल रही है। बात कर लेते हैं गुरदासपुर मंडी की। गुरदासपुर मंडी में बासमती ग्यारह इक्कीस की जो कीमतें हैं चौबीस सौ तीस रुपये प्रति क्विंटल आज चल रही है। अब दोस्तों हम बात करेंगे पंजाब में पंद्रह सौ नौ की कीमतों के बारे में। ज़रा गौर से देखिएगा, बड़े ध्यान लगाकर सुनिएगा, कीमत कोई भी आपकी चूकनी नहीं चाहिए। अगर मुझसे भी कोई गलती हो जाती है, आपके सामने मैं पूरी टेबल देने वाला हूँ, आप खुद भी देख सकते हो। अगर मुझसे भी कोई गलती बाई चांस हो जाती है तो आप कमेंट करके मुझे भी ज़रूर बताइएगा। अगर कोई बात आपको समझ नहीं आती है या फिर ये लगता है कि मैं तेज़ बोल रहा हूँ या बहुत धीरे बता रहा हूँ, तो वो आप वो भी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, जिससे मैं वीडियो बनाने में सुधार ला सकूँ और आपकी सहायता कर सकूँ और मेरी भी सहायता हो सके। चलिए शुरू कर लेते हैं।
पंजाब के संगरूर में बासमती 1509 की कीमत इस प्रकार है, अठारह सौ नब्बे रुपये प्रति क्विंटल से बाईस सौ पचानवे रुपये प्रति क्विंटल की कीमत है। तरन तारण मंडी की बात करें तो वहाँ पर 1509 की कीमत इक्कीस सौ पच्चीस रुपये से इक्कीस सौ सत्तर रुपये प्रति क्विंटल चल रही है। अब बात करेंगे फिरोजपुर सिटी की, फिरोजपुर शहर की अट्ठारह सौ नब्बे रुपये प्रति क्विंटल की कीमत यहाँ पर आज मंडी में चल रही है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश में बासमती 1509 की कीमतों के बारे में। चलिए शुरू करते हैं विभिन्न मंडियों के बारे में। शुरू करते हैं खैर मंडी से। यहाँ पर उन्नीस सौ रुपये प्रति क्विंटल से उन्नीस सौ इकसठ रुपये प्रति क्विंटल की कीमत जारी है। बात करते हैं दादरी की, दादरी यूपी में है जो उसकी दो हज़ार एक रुपये से दो हज़ार इक्कीस रुपये प्रति क्विंटल। बात करते हैं इटाह की, यहाँ पर सोलह सौ चालीस रुपये से सत्रह सौ रुपये प्रति क्विंटल की कीमत यहाँ देखने को मिल रही है। बहुत कम मिल रही है यहाँ पर बाकी एरियाओं से, इतनी कम मेरे ख्याल से मुझे ना हरियाणा में मिली ना किसी भी डिस्ट्रिक्ट में, मेरे ख्याल से किसी भी मंडी में नहीं मिली अब तक। बात करते हैं सहारनपुर की, अठारह सौ पच्चीस रुपये से उन्नीस सौ रुपये प्रति क्विंटल की कीमत यहाँ देखने को मिल रही है। मतलब जो उत्तर प्रदेश में है, उत्तर प्रदेश के दादरी में पंद्रह सौ नौ की कीमतें सबसे ज़्यादा देखने को उत्तर प्रदेश के मुकाबले बाकी मंडियों के मुकाबले देखने को मिल रही है उत्तर प्रदेश में ही, क्योंकि हरियाणा में तो बाकी जगहों पर इससे बहुत ज़्यादा है, कई कई जगह है, तो उत्तर प्रदेश में दादरी में सबसे ज़्यादा है। अब हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश में जो दूसरी किस्म है धान की, सरबती। सरबती जो किस्म है धान की, उसकी कीमत के बारे में बात कर लेते हैं। उत्तर प्रदेश के खैर मंडी में सरबती की जो कीमत चल रही है अठारह सौ बत्तीस रुपये प्रति क्विंटल की कीमत यहाँ पर आज चल रही है। अब बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश में एक दूसरी किस्म की सुगंधा किस्म के धान की कीमतों के बारे में। चलिए शुरू करते हैं। उत्तर प्रदेश के मथुरा मंडी में अट्ठारह सौ रुपये प्रति क्विंटल सुगंधा की कीमत चल रही है आज, और जो खैर मंडी है वहाँ पर सुगंधा जो धान है उसकी कीमत अठारह सौ इकसठ रुपये प्रति क्विंटल चल रही है। अब हम बात करने जा रहे हैं महाराष्ट्र में धान की कीमतों के बारे में। महाराष्ट्र की जो किस्म है धान की वो है जय श्री राम किस्म। चलिए उसकी बात करते हैं। मूल मंडी में तेईस सौ नब्बे रुपये से पच्चीस सौ पैंतालीस रुपये प्रति क्विंटल महाराष्ट्र में आज इसकी कीमत चल रही है। इसकी कीमत और के अच्छे और के मुकाबले बहुत अच्छी है, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ जो जो भी ये वीडियो देख रहा है, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मुझे नहीं लगता कि शायद ही कोई किस्म मैंने आज छोड़ी होगी। अगर हर किस्म की वीडियो बन गई हो तो आप ओके कमेंट करें। अगर कोई किस्म बच गई है तो आप उसका नाम लेकर कमेंट में ज़रूर बताएं, जिससे कि मैं कल वाली वीडियो में उसकी भी वीडियो डाल सकूं और आपको उसकी भी जानकारी मिल सके। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।